हेलो एब्रिवान, क्लास 2, सेमेस्टर 2, पेज नमबर 45, दा नेम अब दा चाप्टर इज लिटिल रेड हैन, दियो स्टुडेंट्स आज हम कोईस्टेन आंसर करेंगे, ओके, दियो स्टुडेंट्स अब सभी को आपने इंग्लिश नॉट्बुक में ही लिखना है, और जैसे लिखा हुआ है, वैसे ही आपको लिखना है, जो क्यापिटल लेटर में लिखा हुआ है, उसे आपको क्यापिटल लेटर में ही लिखना है, ओके, अनसर इस कोईसेन ब्रीफली, वान नमबर, और को लिखा लिए भी लिखना हुआ है, ताउसे स्मॉल फार्म वाउस में कौन रहते थे, लिटल रेट हैं, डक, और क्वान, डोग, जा कैट है, एनसर, लिटल रेट हैं, ए रेट, ए डख, आट, अन सर्कों, कौन हर समय ब्यस था कौन लिटल रेड है ना अंसर लिटल रेड है थार्ड नमबर बिल्ली को क्या करना पसंद था धूप में सोना है ना अंसर यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है वैसे ही आपको लिखना है जो क्यापिटल लेटर में है उसे क्यापिटल लेटर में ही लिखेंगे ओके फोर्थ नमबर कुट्य को क्या करना पसंद था रनिंग करना है ना खेलना अंसर दोग वांटे तो रन एंड प्ले फिफ्ट नमबर क्या करना पसंद था क्या करना पनी में तेरना है ना अंसर दोग वांटे तो स्विम इन ए पॉंड ओके ओके 6 number who ate all the bread dear students sari roti kisne khyi kisne answer little red hen and her three chicks ate of all the bread okay 7 number who did little red hen ask for help 7 number dear students little red hen ने किसे मदद मंगी थी? किसे? The duck, the cat and the dog अंसर क्या होगा? The duck, the cat and the dog ओके? 8. नंबर Name the things little red hen did Dear students उन चीजों का नाम बताईए जो little red hen ने की थी? है ना? Answer Planted the seeds Harvested the wheat Took the bread to the mill Made the floor into bread And ate the bread with her three chicks Dear students जैसे लिखा हुआ है वैसे ही आपको लिखना है जो capital letter में है उसे आपको capital letter में ही लिखना है जो small letter में है उसे आपको small letters में ही लिखना है clear, thank you और आप सभी लोग अपने English notebook में ही लिखना है ओके?